नमस्कार दोस्तों, आज मैं ले चलूँगे आपको रिशिकेश की शेर कराने रिशिकेश, ये नाम सुन्दही मर में एक अद्बत से शांती का अनुबब होता है रिशिकेश एक संस्क्रिट चब्द है और उसका हर्थ है लौड अफ और दिसेंटिस रिशिकेश का मतलब इंद्रिय और इश का मतलब देटा यानि कि सबी इंद्रियों के स्वामी या देटा का मतलब रिशिकेश शायद इसी वज़े से रिशिकेश आकर हमारी सबी इंद्रिय शांत हो जाती है और हमारे मन में जो भी तरफ तनाव होता है या परेशानिया होती है वो सब फूल कर हम एक अजब सी शांती का अनुभव करते हैं तो आए चलते हैं रिशिकेश तो हमने कारेपुल रेलवे स्टेशन जाने के लिए मेट्रो में सफर किया और वहां से ट्रेन में सीधा रिशिकेश यह आ गए हैं मेट्रो के प्लेट्फरम पर यह बहुत ही शांदार है और यूरोप के स्टेशन जे से लगता है रिशिकेश आप बाई एर भी चाह सकते हैं आप एमदबाद से देली की फ्लाइट ले सकते हैं और फिर देली से बाई रोड 250 किलो मेटर का ट्रावलिंग करके आप रिशिकेश आ सकते हैं या फिर आप एमदबाद से देहरादून की फ्लाइट भी ले सकते हैं और देहरादून से रिशिकेश सिर्फ 21 किलो मेटर पड़ता है तो हमारे लिए ट्रेन बहुत कंवीनेट थी क्योंकि अगर आप घुरू पे ट्रावल करते हैं तो ट्रेन का मज़ा कुछ और ही होता है ट्रेन में हमने बहुत मस्ती की और यह आगा हम रिशिकेश रेलवे स्टेशन रिशिकेश का जो पुराना रेलवे स्टेशन था उसके पास ही में यह नया और बहुत ही बड़ा रेलवे स्टेशन बनाया गया है और यह बहुत ही क्लीन लखा गया है और बाहर की साइड में काफी प्लांटेशन और कार्डन बनाया गया है वेल्कम डुट योगा कैपिल आफ दु वोल्ड रिश्यकेश भारत के अधियात्म भूमे और दुनिया की योग नगरी है देश भी देश से लोग यहां योग और साथना के लिए आते हैं हम रिश्यकेश दोपैर के दो बज़े पहुंचे थे अगर आप शद्दा के साथ गं नहीं हो सकता कि आप आप करते रहे और गंगा मैया हर हर बार आपके पाप अपने अपने में समाले तो गंगा मैया में इस नाम कर आपको प्रवित्र जीवन जीना है तब ही इसकी फ़ल मिलता है और यहां गंगा घाट पे बैट के संसर देखने का मसा एक जोर है अभी आर्थी का समय हो रहा है यहां पर्मा निकेतन घाट पे पांच से लेकर सारे छे बज़े तक गंगा आर्थी होती है रिशी केश में काफी जगा गंगा आर्थी होती है जिसमें मुख्य आर्थी त्रिवेनी घाट पे होती है त्रिवेनी घाट पे गंगा यमुना और सरस्वती का संगम होता है इसलिए यह त्रिवेनी घाट नाम दिया गया है पर्मात निकेतन घाट की गंगा आर्थी भी मन को मोहो लेती है लोग दूर दूर से यहां गंगा आर्थी के लिया आते है यहां आर्थी से पहले और आर्थी के बाद सुरीली आवास में भगवान का नाम संकिर्दन होता है और परमात निकेतन गुरुकुल के छात्र ही आरती और किर्टन गाते है मुक्य आरती परमात निकेतन आश्रम के परमात यक्ष श्री मुनी जी महराज करते है आती से पहले वो खोच सुरीली आवाज में संकिर्टन करते है ये मेरी पहले रिश्य केश यात्रा है और मैंने गंगा स्नान भी किया, गंगा आर्थी और गंगा मया की पूझा भी की ये मुझे लाइफ टाम याद रहेगा परमार्थ निकेतन घाट परी सुन्दर मंदिर है और यहां हनमान जी की बहुत बड़ी प्रतीमा के दर्शन होते है परमार्थ निकेतन के इसी घाट पर मैंने सिस्तुती पर नित्य भी किया था और उसका वीडियो आप मेरी चैनल में देख सकते है और यह है रामजूला रामजूला यह जूलता पूल है और इसे 1986 में बनाया गया था रामजूला रिशी केश के मुनी की रेट एरिया को स्वर्गाश्रम एरिया से जूडता है दिन के समय में रामजूला पे बहुत ही भीर रहती है टुरिस्ट भी आते जाते रहते हैं और टू वीलोस भी इसके उपर जा सकते है शाम के बाद थोड़ी भीर कम हो जाती है रामजूला की एक और लक्ष्मन जूला है जो कि अभी बंद किया गया है क्योंकि वो काफी पुराना हो चुका है और अब वो आवक मन के लिए सेफ नहीं है रामजूला की दूसरी और चान की सेतू है जो की नया बनाया गया है रात के समय में रामजूला बहुत ही सुन्दर लगता है राइटिंग भी होती है इस पे और नीचे बहती मा गंगा के पानी की आवाज भी आप सुन सकते है यह रिशिकेश की लोकल मार्केट है हाला की हमने इस विजिट पे शॉपिंग में कुछ खास जान नहीं दिया था और एक ही बार मार्केट में ऐसे ही घूमने के लिए निकल निकले थे मॉमी ने मेरे लिए कुछ चीज़े खरेनी थी आप रिशिकेश आए और राप्टिंग ना करें ऐसा तो हो भी ने सकता राप्टिंग का पिक अप पॉइंट भी यहां पास में ही है आप देख सकते हैं कि कुछ राप्टिंग बोच भी इस तरफ आ रही है यहां 12 किलो मीटर, 18 किलो मीटर और 24 किलो मीटर का राप्टिंग होता है राप्टिंग के लिए आपको पिक अप पॉइंट से एक वही कर्मे राप्टिंग स्टार्ट पॉइंट तक ले जाते हैं एक बोट में 8 लोग बैच सकते हैं राफ्टिंग स्टार्ट करने से पहले आपकी एक चूटी 5 मिनित की ट्रेनिंग होती है जिसमें गाईड आपको बदाता है कि कैसे उसके कमांड आपको फॉलो करने है और कैसे आपको बोट को स्टीर करना है अगर स्ट्रॉंग रैपिड में बोट पलच जाती है या फिर किसी वज़ा से आप पानी में गिर जाते हैं तो आपको क्या करना है ये भी बदाते हैं आपको लाइफ जेकेट और हेलमेट पहना होता है इसलिए आप किसी भी सिटुवेशन में एकदम सेफ रहते हैं खाली आपको डरना नहीं है आप रिशpower के यसे राफ्टिंग जाहिए नहीं सकते राफ्टिंग के लिए आपके एज कम से कम 14 साल की होनी जाहिए इसलिए बहुत न होने के बावजूद भी मैं राफ्टिंग नहीं कर पाई थी लोगा 20 000 भी बीच बीच में जब रैपिज आते तो पानी बोट के अंदर आ जाती थी और आप पूरे भीग जाते थे बीच में एक मैगी पॉइंट पे बोट रुपती है जहां आप नाश्टा कर सकते हैं और क्लिफ जंबिंग भी कर सकते हैं हाला कि बहुत ही छोटी क्लिफ है कुछ दस बारा फीट की और बहुत रमजक अनुभव होता है यह हम आगे जानकी जूला पे यह रिसल्टी नवेंबर 2020 में शुरू किया गया था और यह रिशी केस का पहला थ्री लेन ब्रिज है जोनु साइट गाडियों के आवागमन के लि लोगों के लिए है यह परमार्थ निकेतन घाट का ही हिस्सा है हमने जो गंगा आती देखी थी वह यहीं पर होती है और आटी से तीस मिनिट पहले रोज एक हवन भी होता है जैसे कि आप देख सकते हैं यहां पर बैठने के लिए बहुत ही सुन्दर विवस्ता की गई है आ जैसी कि मैंने आपको पहले बताया था त्रिवेनी घाट की गंगा आती भी बहुत ही दर्शनिय है त्रिवेनी घाट रिशिकेश का सबसे बड़ा और प्रसिद्ध घाट है गंगा आती का द्रिशियों भी आपके मानस पटल में हमेशा किरिये अंकित हो जाता है एक साथ बहुत सारे पुजारी एक जैसे ही वस्त तो आप मिस करी नहीं सकते हैं हम रिशिकेश में परमांत निकेतन में ही रुके थे यहां पे रहने के लिए बहुत अच्छी सुविदा है और यह गंगा घाट के बिल्कुल सामने है हम रोज सुबह और दोपेर के बाद गंगा सुनान के लिए जाते थे यहां का बातावरण एक गंगा ध्यात्मिक है यहां के गुरुकुल के बच्चे वेद मंदों का गान करते हैं और एक ही यूनिफॉर्म में इतने मनुहर लगते हैं कि आपको लगता है कि बदरी का अश्रम में आ गए हो यहां देश्वी देशे लोग योग और साध्रा के लिए आते हैं यहां के अध्याक्ष परम पुजय मुनिय स्वामी चिदानन सरस्वती सनातन धर्मों और पूरे समाज का लियान के लिए बहुती अधबुत कार्य कर रहे हैं यहां रोज शाम को सदसंग भी होता है तो दोस्तों आशा है कि आपको मेरा यह व्लॉग पसंद आया होगा प्रिश्रिकेश व्लॉग के अगले पार्ट में मैं आपको भूतरात महादेव के दर्शन कराऊंगी और हम नीरफोर्ज भी जाएंगे तो जुड़े रहे मेरे साथ और मेरी चैनल को लाइक शेर और सब सब्सक्राइब करें तन्यवाद